का स्वागत है worksheet नंबर पाँच में विभिन्न हर वाले परिमेय संख्याओं की योग और घटा समझने के लिए। आइए एक परिस्थिति के बारे में सोचते हैं। पिंटू ने अपने चॉकलेट का दो बटा तीन भाग अपने पिताजी को दिया और एक बटा पाँच भाग अपनी बहन पिंकी को दिया। पिंटू ने अपने चॉकलेट का कितना भाग दोनों को दिया और अब उसके पास चॉकलेट का कितना भाग शेष बच गया। ये प्रश्न है हमारे पास कि उसने कितना हिस्सा बांट दिया और उसके पास कितना शेष रहा। तो आइए देखते हैं पिता को दिया गया चॉकलेट का दो बटा तीन भाग हम किस तरह चित्र के माध्यम से दिखा सकते हैं। जैसे ये चॉकलेट थी, इसके तीन हिस्से किए, दो बटा भाग, दो भाग अपने पिताजी को दे दिए गए। ये चॉकलेट है, यहाँ पे इसके पांच हिस्से किए, एक बटा पाँच उन्होंने अपनी बहन पिंकी को दे दिया। तो बहन को दिया गया चॉकलेट का ये हिस्सा है और पिताजी को दिया गया चॉकलेट का ये हिस्सा है। तो चॉकलेट को दो बटा तीन और एक बटा पाँच में भाग में बांटने के लिए हम चॉकलेट को पंद्रह बराबर भागों में बांटेंगे। अब इस दोनों को कैसे समझिए, दोनों बिल्कुल अलग दिखाई देती हैं। तो हम क्या करते हैं, चॉकलेट को पंद्रह बराबर हिस्सों में बांट देते हैं। तो पंद्रह बराबर हिस्से कैसे किए, आपने इस तरीके से क्षैतिज रेखा खींच दी, जो ऐसी लेटी हुई रेखा होती है, स्लीपिंग लाइन, उसको हम बोलते हैं क्षैतिज रेखा। तो इस तरीके से इसको तीन हिस्सों में बांट दिया और ये ऊर्ध्वाधर यानी वर्टिकल लाइन इस तरीके से हमने बना दी कि ये पांच बराबर हिस्सों में बट जाए। तो आप देख रहे हो एक दो तीन चार पाँच, पाँच ऊपर पाँच नीचे पाँच यहाँ पर, तो पंद्रह हिस्से हो गए। इसी प्रकार इसको भी पंद्रह हिस्सों में बांट दिया। तो जब आपको दो बटा तीन दिखाना है, दो बटा तीन का मतलब ये पूरा हिस्सा रंग होगा और ये पूरा हिस्सा रंग होगा, तो ये कितना हिस्सा है एक तरीके से, ये दस हिस्से हो गए रंग में। और जब आपने एक बटा पाँच हिस्सा कलर किया था तो वो आपका इतना हिस्सा था। अब ये कितना है एक तरीके से, ये आपका तीन बटा पंद्रह है, पंद्रह का तीस, तीन तीसरा हिस्सा है। ठीक है, इस तरीके से हमने इसको चॉकलेट को बराबर हिस्सों में बांट के अब हम समझ पा रहे हैं कि पिताजी को कितना दिया, अपनी बहन को कितना दिया। तो जब हम दोनों को मिला देंगे तो ये मिलकर इतना हो जाएगा। तो उसके पास शेष कितना बचा, दो हिस्से शेष बचे हैं, दो बटा पंद्रह, और दिया गया कितना हिस्सा है, तेरह बटा पंद्रह। तो आपने दस बटा पंद्रह को दो बटा तीन को दस बटा पंद्रह की फॉर्म में लिख दिया और एक बटा पाँच को तीन बटा पंद्रह करके लिख दिया। और अब दोनों को जोड़ना बहुत आसान हो गया क्योंकि दोनों के नीचे हर समान है, दस बटा पंद्रह तीन बटा पंद्रह। दस बटा पंद्रह कहाँ से आया, दो बटा तीन से आया, और तीन बटा पंद्रह कहाँ से आया, एक बटा पाँच से आया, तो ये तेरह बटा पंद्रह हो गया। तो आप देखेंगे इस प्रकार से जब इनके परिमेय संख्याओं को जोड़ने में इनके हर समान हो जाते हैं तो जोड़ना बहुत आसान हो जाता है। गणितीय रूप से इसे कैसे लिख सकते हैं, जैसे ये संख्याएं थी आपके पास में, तो आपने दो को पाँच से गुना किया, आप इस तरीके से गुना कीजिए, और एक को तीन से किया, तो ये तुम्हारा दो गुना पाँच दस और एक गुना तीन तेर तीन, तो दस जमा तीन तेरह बटा पंद्रह आ गया। ठीक है, और नीचे आपने पंद्रह कैसे किया, तीन और पाँच का एलसीएम लिया है आपने। तो चॉकलेट का कुल भाग जो पिताजी और बहन को दिया गया वो तेरह बटा पंद्रह था।
चॉकलेट का कुल भाग बहन को इतना दिया, जो भाग पिंटू के पास बच गया वो आपको पता है दो बटा पंद्रह बचा है, तो आप इसको भी निकाल सकते हो। पंद्रह बटा पंद्रह पूरी एक चॉकलेट थी, उसमें से तेरह बटा पंद्रह बट गया, तो आपके पास कितना, अब दोनों के नीचे परिमेय संख्याओं में हर समान है तो आप ऊपर वाले अंश को माइनस कर सकते हो, दो बटा पंद्रह आपका उत्तर आ गया। अब आपके पास ये प्रश्न है, इनको चित्र विधि द्वारा हल करना है। ये प्रश्न, ये प्रश्न, ये प्रश्न, इनको तीनों को हमें सॉल्व करना है। ये घटा का सवाल है, ये दोनों जमा के हैं। दूसरा प्रश्न है, आपके पास एक पेज है, आप उस पेज का एक बटा दो भाग पिंटू को और उसी पेज का एक बटा भाग चिंटू को देना चाहते हो। तो आप ये देख रहे हो, ये पूरा एक हमने पेज बना दिया, इस पेज का आधा हिस्सा हमने पिंटू को दे दिया और उसका एक बटा चार भाग हमने चिंटू को दे दिया लाल रंग से। तो आपके पास कितना भाग शेष रह गया? आपके पास शेष रह गया एक बटा चार भाग। तो उसको हम किस तरीके से दिखा सकते हैं? इसको हम इस तरीके से दिखा सकते हैं। तो आप ये देखिए, ये पूरा कुल एक पेज था, एक बटा दो हिस्सा पिंटू के पास गया और एक बटा चार हिस्सा चिंटू के पास गया। अब इस दोनों को समझने के लिए हम इसको क्या करते हैं, दोनों को चार जैसा बना देते हैं। और कैसे बनाएंगे, जब दोनों को दो से गुना करें तो ये बन गया दो बटा चार और एक बटा चार। अब आप जो संख्या चूज़ करते हो उसी से ऊपर और नीचे गुना करना होता है। आप ऐसा नहीं कर सकते ऊपर वाली संख्या को दो से गुना कर दिया, नीचे वाले को तीन से गुना कर दिया। ये हमारा रूल है कि आप जिस संख्या को चूज़ करेंगे उसी से अंश को और उसी से हर को गुना करना है। तो अब आप देख रहे हो दोनों के नीचे चार ही आ गए, तो ऊपर वाली संख्या दो और एक ऐड होके तीन बटा चार आ जाएंगे। तो तीन बटा चार यानी ये हिस्सा और ये हिस्सा आपका इतना हिस्सा आप देख रहे हो पेज का, ये सारा बट गया, आपके पास सिर्फ इतना बचा है और ये कितना है, एक बटा चार हिस्सा। आप देख रहे हो शेष है, ये एक बटा चार हिस्सा है। इसको भी आप हल करके देख सकते हो कि कैसे एक बटा चार बचा। तीन बटा चार तो आपका यूज़ हो गया, इसको आप एक में से तीन बटा चार को घटा दीजिए। तो अभी एक माइनस तीन बटा चार को हम कैसे कर सकते हैं, इसको भी आप चार बना दीजिए। किस प्रकार से चार बनाएंगे हम इसको समझ लेते हैं। आप इसको ऐसे बनाएंगे, एक को चार से गुना किया ऊपर और ये एक को एक बटा एक लिखा जा सकता है, इसको चार से गुना किया, इस तरीके से ये सवाल हो गया। तो ये आपका आया चार बटा चार माइनस तीन बटा चार। अब दोनों के नीचे हर समान है तो ऊपर वाली संख्या चार में से तीन गया एक बटा चार। ठीक है, तो आप इसको पिक्चर के माध्यम से भी बता सकते हैं कि शेष रह गया एक बटा चार, इसके हिसाब से दिखा सकते हैं। और इस तरह से भी हल करके बता सकते हैं, ये हमने गणितीय रूप से करा। अब इन प्रश्नों को चित्र विधि से इन्होंने बोला, हम चित्र विधि से भी करेंगे और गणितीय रूप से भी करेंगे। जैसे पहला प्रश्न है तीन बटा आठ माइनस एक बटा चार, ये प्रश्न है आपके पास।
तो इसको हम पहले मैं आपको गणितीय रूप से बताती हूँ कि आप इसको क्या करोगे। आप देख रहे हो ये चार है, चार को आठ बनाना है, कैसे बन सकता है? अगर हम चार को दो से गुना करें तो दो आपने संख्या चूज़ कर ली तो ऊपर भी हमें दो से गुना करना पड़ेगा। तो आपने ऐसे गुना कर दिया दो बटा दो, अब ये एक गुना दो हो गया दो बटा आठ, तीन बटा आठ तो ये था ही, ऐसे कैसे उतरती आ रही संख्या। अब दोनों के नीचे संख्या समान है तो ऊपर वाले अंशों को हम घटा कर सकते हैं, तीन में से दो गए एक, एक बटा आठ, ये गणितीय रूप से आपने कर लिया। अब ये है आपका चित्र के द्वारा, ये हमारा एक चित्र है पूरा, इसके हमने आठ हिस्से किए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ में से तीन हिस्सों को हमने रंग कर दिया, यहाँ पे दो हिस्सों को रंग कर दिया, क्योंकि ये जो आपका एक बटा चार है इसको हम दो बटा आठ में ऐसे आठ हिस्सों में देखेंगे तो हमारा इतना हिस्सा रंग होगा, ठीक है। और जब इसमें से ये हम घटा रहे हो, तीन में से दो घटा रहे हो, तो आपके पास क्या बच रहा है, तीन में से दो चले गए, अगर आपके ये दो हिस्से चले गए तो आपके पास क्या बचा, एक बटा आठ हिस्सा ही बचा आपका। तो ये आपने चित्र के हिसाब से दिखा दिया। अगला प्रश्न देखिए, अगले प्रश्न के अंदर ये हमें प्रश्न दिया गया चार बटा सात और तीन बटा पाँच। अब देख रहे हो दोनों के हर अलग हैं, इन दोनों को एक जैसा कैसे बनाएंगे, सात को पाँच से गुना करते हैं, पाँच को सात से गुना करते हैं, तो दोनों के नीचे पाँच गुना सात, सात गुना पाँच, पैंतीस पैंतीस आ जाएगा। तो इसके लिए अगर आपने पाँच चूज़ किया तो ऊपर वाले के लिए भी पाँच ही चूज़ करना पड़ेगा, आप किसी और संख्या से नहीं गुना कर सकते। इसके लिए आपने सात चूज़ किया तो इसके अंश को भी सात से ही गुना करना पड़ेगा। या चार पंजे बीस बटा पैंतीस हो गया, तीन सत्ते इक्कीस बटा पैंतीस हो गया, दोनों के नीचे पैंतीस आ गया, तो ऊपर वाली संख्याएं हमारी आराम से जुड़ जाएंगी, बीस और इक्कीस इकतालीस बटा पैंतीस ही आ गया। तो अब आप इसको चित्र के माध्यम से दिखा सकते हो, ये उत्तर आपका यहाँ हो गया। चित्र में आप देख रहे हो कि ये हमने पैंतीस हिस्से बना दिए, कैसे, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात है और पाँच हिस्सों में एक दो तीन चार पाँच, पाँच इधर कॉलम्स, सात कॉलम्स हो गए, पाँच रोज हो गई आपकी। इस तरीके से बना के और इसके बीस हिस्से को रंग कर दिया, यहाँ पर इसके इक्कीस हिस्से को रंग कर दिया। जब दोनों को जोड़ेंगे तो इकतालीस आएगा। अब इकतालीस आप कैसे दिखाओगे, पूरा पैंतीस तो कवर हो गया, पैंतीस में कितना जोड़े कि हमारा इकतालीस बने, तो पैंतीस जमा छः, तो एक और हमने पैंतीस का ब्लॉक बनाया और इसमें छः हिस्से को रंग कर दिया। तो ये चित्र के द्वारा दिखाया गया है, ठीक है। ये आपको अच्छे से ज़रूर सीखना है क्योंकि आप पेपर्स में इस तरह के क्वेश्चंस को आप करोगे। ये आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए कि फुल एक कंप्लीट हो गया, उसके अलावा दूसरे के पोर्शन से आपको छः हिस्से और इसमें मिलाने पड़े। अगला तीसरा प्रश्न देखिए, दो बटा नौ और एक बटा तीन। अब आप देख रहे हो ये नौ है, ये तीन है। हम यहाँ पर सिर्फ इसी संख्या को अगर तीन से गुना कर दे तो ये नौ बन जाएगी। हमें हर को समान बनाना होता है, तो हम यह नीचे वाली संख्या को तीन से गुना करेंगे तो ऊपर को भी तीन से करना ही पड़ेगा। तो ये आपका आ गया तीन बटा नौ। अब दोनों संख्या नौ से दोनों सेम हो गई हैं, हर समान हो गया तो ऊपर वाली संख्या जुड़ सकती है। तो आपने देखा ज़रूरी नहीं कि दोनों तरफ गुना करना होता है, हमारा पर्पज़ ये होता है कि नीचे हर समान हो जाए, चाहे किसी एक संख्या को गुना करने से ही बने। ठीक है, तो अब इसको चित्र में कैसे दिखाएंगे, हमने इसको नौ हिस्सों में बांट दिया, यहाँ पे दो बटा नौ दिखाया गया और तीन बटा नौ आप इस तरीके से दिखाओगे तो पाँच बटा नौ इन दोनों को जोड़ के पाँच बटा नौ हो गया। तो इस तरीके से आपके सारे प्रश्न हो गए। तो हमने क्वेश्चंस कैसे किए हैं, हमारा रूल नंबर वन होता है हर को समान बनाना। परिमेय संख्याओं की जोड़ घटा के लिए दोनों के लिए हर को समान बनाना पड़ेगा। तो इसके लिए जो संख्या आप चूज़ करोगे, जिस भी संख्या को हम पसंद करेंगे, उसी से, उसी एक ही संख्या से हर और अंश दोनों को गुना करना पड़ेगा। हर व अंश दोनों को गुना करें, अलग-अलग संख्या नहीं ले सकते। ठीक है, दोनों को गुना करें। ठीक है, उसके बाद आपका हर समान हो जाएगा तो उसके बाद आप आसान से जोड़ सकते हैं, फिर जोड़ें या घटाएं, जैसा भी क्वेश्चन है। ठीक है, इस काम को करिए, इसकी पिक्स अपनी टीचर्स को सेंड कीजिए, कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए। नेक्स्ट worksheet की डिस्कशन में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए और विश्राम कीजिए। धन्यवाद।